जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने परिवार Accountingguru में। तो क्या हाल चाल है आप सबके? आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और माता रानी आप सबकी मनोकामना को पूरी करें, क्योंकि नवरात्र का ये पावन पर्व चल रहा है। तो आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे अपने cost accounting, material costing and valuation को लेकर। जब आप Cost Accounting की बात करते हो तो Cost Accounting का सीधा-सीधा कॉन्सेप्ट ये होता है भाई साहब कि आपको किसी भी प्रोडक्ट या किसी भी सर्विस का क्या निकालना है, कॉस्ट निकालना है थ्रू द Cost Accounting. अब अगर हम अपने, अ, प्रीवियस चैप्टर की बात करें तो प्रीवियस चैप्टर जैसे अगर हम चैप्टर 1 की बात करें तो वहाँ पे मैंने आपको इंट्रोडक्शन आपको बताया था। इंट्रोडक्शन के साथ-साथ मैंने आपको कॉस्ट शीट को लेकर भी चर्चा की थी, जिसमें आपने प्राइम कॉस्ट, अ, फैक्ट्री कॉस्ट और work cost, cost of goods sold, इन सबको लेकर हमने आपके लिए एक प्रॉपर पूरा का पूरा लेक्चर शेड्यूल किया था, एक पूरा का पूरा प्रॉपर, अ, लेक्चर आपको बताया था। अगर आपने उसको नहीं पढ़ा है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे प्लेलिस्ट Cost Accounting है, वहाँ पे आप क्लिक करिए और बाकी आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के हम लोग Cost Accounting में आपके इस दूसरे चैप्टर यानी मटेरियल कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन को क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो देखो, जब आप मटेरियल की बात करते हो तो मटेरियल में मैंने आपको बताया था कि मटेरियल प्राइमरली तीन तरीके के होते हैं। एक तो आपका रॉ मटेरियल होता है, दूसरा आपका डब्ल्यू आई पी होता है और तीसरा आपका क्या होता है, फिनिश गुड्स होता है। तो अब इसी के कंट्रोल और इसी के वैल्यूएशन की हम बात करेंगे, यानी आपको इस चैप्टर में हम मटेरियल को, अ, मटेरियल कॉस्टिंग को कंट्रोल करना और मस-, मटेरियल कॉस्टिंग को वैल्यूएट करना आपको सिखाएँगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम वैल्यूएशन की बात करेंगे, यानी हम सबसे पहले आपको प्रैक्टिकल पोर्शन कवर कराएँगे आपका। और ये प्रैक्टिकल पोर्शन ज़रा लिखिए, सभी लोग लिखिए, in this chapter there are the following topic to be consider. बहुत जल्दी से आप सभी लिखिए, in this chapter there are the following topic to be consider. Sir कौन कौन सा ऐसा प्रैक्टिकल पोर्शन है इस चैप्टर का जो कि हम लोगों को पढ़ना है? देखो, सबसे पहला तो आपका जो है वो है आपका ए बी सी एनालिसिस। पहले लिखिए ज़रा सभी लोग, ए बी सी एनालिसिस। ठीक है, ये आज का हमारा टॉपिक भी है, इसके बारे में हम बात करेंगे। दूसरा है आपका डिटर्मिनेशन ऑफ स्टॉक। दूसरा लिखिए जल्दी से, डिटर्मिनेशन ऑफ स्टॉक। और इस डिटर्मिनेशन ऑफ स्टॉक में आप तीन चीज़ें, तीन क्या पांच चीज़ें पढ़ेंगे। ठीक है, पहला क्या रहेगा आपका, मिनिमम स्टॉक रहेगा, मैक्सिमम स्टॉक रहेगा, एवरेज स्टॉक रहेगा।
एवरेज के साथ आपका री ऑर्डर स्टॉक रहेगा, ठीक है, री ऑर्डर रहेगा, और फिर लास्ट आपका रहेगा डेंजर स्टॉक, ठीक है। तो ये डेंजर स्टॉक आप ये भी कह सकते हो कि ये डेंजर लेवल है, minimum stock level, maximum stock level, average stock level, reorder level और डेंजर। देन उसके बाद हम बात करेंगे आपके ई ओ क्यू की बात करेंगे, यानी इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी की हम बात करेंगे, और फिर उसके बाद वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। किसके बारे में बात करेंगे? वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक के बारे में हम आपसे चर्चा करेंगे। तो ये वो टॉपिक है जो कि प्रैक्टिकल पोर्शन है आपके मटेरियल कॉस्टिंग का, ठीक है। तो आज की क्लास में हम सबसे पहले आज आपको कवर कराने जा रहे हैं एबीसी एनालिसिस। एक चीज़ और आप ध्यान दीजिएगा, ये प्रैक्टिकल पोर्शन है, थ्योरेटिकल पोर्शन हम आपको चैप्टर के आखिरी में कवर कराएंगे, ठीक है। या फिर आपका मन करे तो आप अपनी किताब से अपना थ्योरेटिकल पोर्शन स्वयं पढ़ सकते हैं, और अगर नहीं मन कर रहा है तो आप इन चार टॉपिक को पढ़ने के बाद जो आपका अगला लेक्चर आएगा, मतलब ये वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक के बाद तो हम आपको थ्योरी कराएंगे ही कराएंगे, तो यहाँ से पढ़ लीजिएगा या फिर आप मन करे तो आप अपनी किताब से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो फिलहाल आज का टॉपिक आप लोग लिख लीजिए एबीसी एनालिसिस। देखो ये एबीसी एनालिसिस होता क्या है। जब भी, भी आप एबीसी एनालिसिस की बात करेंगे तो इसका अगर हम इसके आ, नाम की बात करें तो आप अपने आ, इसी एबीसी एनालिसिस को हम, आप देखो एक डायग्राम मैंने आपके लिए एक इमेज छोटा सा बनाया है, इस इमेज के बेस पर हम ही बात हम बात करेंगे। तो जब भी, भी आप एबीसी एनालिसिस की बात करते हो ना, तो इसको कहते हैं ऑलवेज बेस्ट चूज कहते हैं। एबीसी एनालिसिस को हम लोग क्या कहते हैं? ऑलवेज बेस्ट चूज कहते हैं। मतलब क्या है? मतलब इसका ये है भैया, ध्यान से सुनो, मैं एक बार लिख दूं, always best choose, always best choose. देखिए ध्यान से देखिए, आपके सामने मैं तीन एग्जाम्पल रख रहा हूँ, ठीक है। उन तीन एग्जाम्पल को बेस पर मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछूंगा, आप इसका मुझे जवाब जवाब दीजिएगा। मान लीजिए एक घर है, ठीक है, एक आपका क्या है, घर है। उस घर में आपके पास तीन तिजोरी है। कितनी तिजोरी है? तीन तिजोरी है। एक तिजोरी में डायमंड रखा गया है, एक में गोल्ड रखा गया है और एक में क्या रखा गया, सिल्वर। ये आपका गेट है, ठीक है, ये आपका घर का क्या है, गेट है। अरे सर ये तो घर कम और गाड़ी ज़्यादा लग रहा है, दो चक्का लगा दीजिए गाड़ी बन जाएगी। अरे ठीक है, सुन तो लो, कौन सा हम आर्टिस्ट हैं, हम भाई आपको कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं, कॉन्सेप्ट समझिए। देखिए तीन आपके पास तिजोरी है, एक में डायमंड है, एक में गोल्ड है और एक में आपका सिल्वर है, और ये उस तिजोरी का रास्ता है। मान लीजिए इस तिजोरी में आसपास आग लग गई, ठीक है। अब आग लगी है तो सीधी सी बात है गोल्ड, सिल्वर और डायमंड तीनों डिस्ट्रॉय हो सकता है। हाँ सर हो सकता है। चलो मैं आपको एक ऑप्शन देता हूँ कि बेटा आप जाओ एक बार अब जैसे नहीं कहते हैं कि जिन, चलो मैं जिन बन गया एक मिनट के लिए आप लोगों के लिए, तो मैंने कहा बोलो मेरे आका, सबसे पहले अगर मैं आपसे पूछूं कि बेटा जी आप किसको बचाना चाहोगे, गोल्ड को, डायमंड को या फिर सिल्वर को? तो ज़रा सोच के जवाब दीजिएगा, आप किसको बचाना चाहेंगे, यानी आप सबसे पहले कौन सा मटेरियल उठाकर लाएंगे अपने पास, गोल्ड लेकर आएंगे, सिल्वर लेकर आएंगे या डायमंड लेकर आएंगे? तो आप में से 99 नहीं बल्कि 100% बच्चों का एक ही जवाब होगा कि सर पहली बार में हम डायमंड लेकर आएंगे। और अगर मैं आपको ये दूसरा ऑप्शन दूं ना, तो दूसरे ऑप्शन में आप लोग गोल्ड लेकर आओगे, और अगर मैं तीसरा ऑप्शन दे दूं तो अब जाके आप सिल्वर लेकर आओगे। सही है कि नहीं है? यही है ना? हाँ, तो बस एबीसी एनालिसिस इसी पे बात करता है। वो क्या कर, कहता है? कहता है कि आप अपने मटेरियल को तीन भागों में क्या कर दो, बांट दो। आप अपने मटेरियल को कितने भागों में बांट दो? तीन भागों में बांट दो। और ये जो तीन भाग आप बांट रहे हैं ना, वो दो बेस पर बांटिएगा, दो प्रिंसिपल पे बांटिएगा। एक प्रिंसिपल आपका क्वांटिटी होगा और एक प्रिंसिपल आपका क्या होगा, प्राइस होगा। ठीक है, यानी प्राइस और क्वांटिटी के बेस पर आप मटेरियल को तीन भागों में आप लोग क्या कर दीजिए, बांट दीजिए। ठीक है, कितने भागों में बांट दीजिए, तीन भागों में बांट दीजिए। अब सुनिए ध्यान से, जिसका प्राइस सबसे ज़्यादा होगा उसकी क्वांटिटी भी सबसे कम होगी। जिसका प्राइस सबसे ज़्यादा होगा उसकी क्वांटिटी भी क्या होगी, कम होगी। जैसे सपोज करिए मैं आपको एक लाख रुपया दे दूं, तो एक लाख रुपए में सिल्वर का जो प्राइस है वो सबसे कम है, हाँ या ना? हाँ सर। अगर मैं एक लाख का पूरा का पूरा सिल्वर लेकर आऊँ तो उसकी क्वांटिटी मेरे को ज़्यादा मिलेगी कि नहीं मिलेगी? सर ज़्यादा मिलेगी, as a compare to the gold. Gold से ज़्यादा मिलेगी, हाँ या ना? हाँ सर। और अगर मैं गोल्ड का कंपेयर डायमंड से करूं तो ज़रा अब बताओ अब क्या ज़्यादा मिलेगा, गोल्ड ज़्यादा मिलेगा या डायमंड ज़्यादा मिलेगा? सर डायमंड कम मिलेगा और गोल्ड क्या होगा आपका, ज़्यादा मिलेगा। तो बस यही चीज़ आपको यहाँ पे फॉलो करनी है, यानी आप अपने स्टॉक को तीन कैटेगरी में बांटिए और वो तीन कैटेगरी में सबसे पहली कैटेगरी आपकी ए है, दूसरी कैटेगरी आपकी बी है और तीसरी कैटेगरी आपकी क्या है, सी है। अब इस ए बी सी में क्या क्या रखें सर? देखो इस A B C, A B C में जैसे आप जब ए की बात करते हो ना, तो ए में जो प्राइस रहता है, जो उस मटेरियल का जो प्राइस रहता है वो रहता है आपका 70 टू 75%, यानी overall material costing, overall material costing का जो प्राइस रहता है ना वो 70 टू 75% रहता है। कितना रहता है आपका? 70 टू 75। ये फिगर आप याद रखिएगा, एग्जाम में ये लिखना पड़ेगा। और साथ ही साथ जब हम इसके क्वांटिटी की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? क्वांटिटी की बात करते हैं, तो वो क्वांटिटी आपकी रहती है 5 से 10%, यानी ओवरऑल मटेरियल की जो क्वांटिटी रहती है वो क्या रहेगी आपकी, 5 से 10% रहेगी। ये ए कैटेगरी का रहेगा। देखो इसमें लिखा है एक्सपेंसिव inventory accurate control require, यानी जो आपकी एक्सपेंसिव मटेरियल हैं उन पे कंट्रोल भी क्या होना चाहिए, बहुत रखना पड़ेगा, क्योंकि जरा सा भी अगर डिफ़ॉल्ट हुआ, जरा सा भी क्या हुआ, डिफ़ॉल्ट हुआ, देखो ना मामला गड़बड़ा जाएगा कि नहीं गड़बड़ा जाएगा, सही है कि नहीं है। जैसे आपके घर में, जैसे अगर मैं आपके कपड़ों की बात करूं तो जो लोअर होता है आप लोगों का, वो आप इधर उधर बहाए रहते हो, लेकिन जो एक्सपेंसिव कपड़े होते हैं, जैसे वो हो गया कोट हो गया, लहंगा हो गया, है ना, तो उसको आप लोग बचा के अलमारी में रखते हो कि नहीं रखते हो, और पहनने के बाद दो तीन बार पहनने के बाद उसको ड्राई क्लीन में भेज देते हो। क्यों? क्योंकि वो एक्सपेंसिव है भाई, वो महंगा है। तो जो महंगा होगा उसकी जो नंबर ऑफ क्वांटिटी होगी वो कम भी तो होगी, हाँ या ना। और उस पर जो कंट्रोल की बात आप करोगे, उस पर कंट्रोल क्या रहेगा, हाई रहेगा कि नहीं रहेगा, उस पर आप ध्यान दोगे कि नहीं दोगे? हाँ सर ध्यान देंगे। तो ए वाला पॉइंट समझ में आ गया। ठीक उसी प्रकार जब हम बी की बात करते हैं तो बी में आप उस कैटेगरी को रखो जिसका प्राइस, जिसका प्राइस आपका 20 से 25% के बीच में आए। जिसका प्राइस आपका किसके परसेंट में आए, आपका जिसका प्राइस 20 से 25% के बीच में आए, और जिसकी जो क्वांटिटी की हम बात करते हैं, क्वांटिटी आपकी रहे 15 से 20% के बीच में रहे। मतलब इस कैटेगरी में आप उसको रखिए जिसका प्राइस क्या है आपका 20 से 25 है, और जिसका क्वांटिटी आपका क्या है 15 से 20 है। सर क्या ये जो परसेंटेज है, क्या ये चेंज हम कर सकते हैं? देखो 10% के ऊपर नीचे आप कर सकते हो। मैं 10 क्या, मैं कहता हूँ 5%। आप जहाँ 70 लिखे हो आप वहाँ पे 75-80 लिख सकते हो, जहाँ पे आप 5-10 लिखे हो वहाँ पे 10 से 15 लिख सकते हो। लेकिन अब ऐसा मत कर देना कि 70 से 90 रख दो, ठीक है। तो अगर 70 से 90 रख दोगे तो यार टोटल ओवरऑल तो हमको 100 रखना है ना, ओवरऑल परसेंटेज हमको कितना रखना है 100। तो अगर आप 90 उसको रख दोगे तो बाकी बचा किसको रखोगे, ये भी तो आपको देखना है। समझ में आ गई इतना? तो बी वाली मटेरियल में, बी वाली कैटेगरी में उन मटेरियल को आप रखिए जिसका जो प्राइस है वो 20 से 25% है ओवरऑल कॉस्टिंग का, और जिसकी क्वांटिटी आपकी 15 से 20% है। और फिर जैसे ही आप सी कैटेगरी की बात करते हो तो देखो यहाँ पे उस कैटेगरी को रखो जिसका प्राइस, जिसका प्राइस आपका क्या है 5 से 10% है, लेकिन जिसका जो क्वांटिटी है, अब बताओ क्वांटिटी ज़्यादा होगा कि नहीं होगा? सर ऑब्वियसली ज़्यादा होगा। और इसका जो क्वांटिटी है वो क्वांटिटी आपका 70 से क्या है 75% है। जैसे इसको हम डायमंड बोल दें, इसको हम गोल्ड बोल दें, और इसको हम क्या बोल दें, सिल्वर बोल दें। और अगर आपको लाइव एग्जाम्पल देखना है ना तो आप किसी भी सिनेमा हॉल में चले जाइए।
किसी भी सिनेमा हॉल में चले जाइए, वहाँ पे जो सिटिंग अरेंजमेंट रहता है वो इसी ए बी सी एनालिसिस के बेस पर ही रहता है। जितने लोग सिनेमा हॉल गए हैं उनको पता है कि आप गोल्ड टिकट लेते हैं या डायमंड टिकट लेते हैं या आगे वाली रो पे बैठते हैं तो क्या कैसे कहानी है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब सवाल ये उठता है कि सर हम इस एबीसी एनालिसिस को फॉलो ही क्यों करते हैं? देखो, एबीसी एनालिसिस को फॉलो करने का कारण है, कारण ये है कि आपको मटेरियल कंट्रोल करना है। आपको मटेरियल क्या करना है? कंट्रोल करना है, क्योंकि मटेरियल कंट्रोल का मतलब होता है मटेरियल कॉस्ट कंट्रोल। इनसे सुनो मेरी बात, मटेरियल कंट्रोल का मतलब क्या होता है आपका? मटेरियल कॉस्ट कंट्रोल। और मटेरियल कॉस्ट कंट्रोल का मतलब ये होता है control over all the cost. आप एक चीज़ जानिए, आपको जब मैं प्रीवियस लेक्चर में आपको कॉस्ट शीट पढ़ा रहा था, तो जब मैं क्लासिफिकेशन ऑफ मटेरियल कर रहा था, याद है कि नहीं याद है? क्लासिफिकेशन ऑफ क्या कर रहा था? मटेरियल कर रहा था। तो क्लासिफिकेशन ऑफ मटेरियल में आपने देखा था कि material is a classified in a three portion, one is the raw, second one is the W I P and third one is the, बोलो बोलो, third one is the finish goods, right. तो जो रॉ मटेरियल है वो आपके प्राइम कॉस्ट को इफेक्ट कर रहा था, जो डब्ल्यू आई पी है वो आपके वर्क कॉस्ट को इफेक्ट कर रहा था, और जो आपका फिनिश गुड्स है वो आपके कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को इफेक्ट कर रहा था। यानी अगर आपने मटेरियल को सही तरीके से कंट्रोल नहीं किया तो आपका प्राइम कॉस्ट भी गलत आ जाएगा, आपका वर्क कॉस्ट भी गलत आ जाएगा और आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो अब समझ में आया कि हम एबीसी एनालिसिस क्यों कर रहे हैं, क्लियर हो गया। तो एबीसी एनालिसिस सिर्फ इतना बताता है कि आप अपने मटेरियल को तीन कैटेगरी में बांट दीजिए और ये तीन कैटेगरी इस तरीके से है, इनमें से आप किसी भी किसी भी मटेरियल को उसके प्राइस और उसकी क्वांटिटी के आधार पे क्या कर दीजिए, बांट दीजिए। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब इसके कुछ मेरिट्स और डीमेरिट्स हम देख लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में कई बार इस तरीके के क्वेश्चन आए, आए हैं कि explain the advantage and disadvantage of the ABC analysis. तो देखो, सबसे पहला एडवांटेज ये होता है कि accurate cost of the product. Accurate cost product, भाई सीधी सी बात है, जैसे ही आप मटेरियल को तीन कैटेगरी में बांटोगे तो मटेरियल को तीन कैटेगरी में बांटने का मतलब ये है कि आप उसको या तो ए में बांटोगे, या तो बी में बांटोगे, या तो सी में बांटोगे। अब ऐसा तो नहीं कि सिल्वर के साथ डायमंड मिला दो या डायमंड के साथ गोल्ड मिला दो, ऐसा तो नहीं करोगे ना। तो जब आप उसको तीन कैटेगरी में बांट दिए तो आपको अच्छे से पता है ना कि किस पे नियंत्रण ज़्यादा रखना जरूरी है। भाई अगर मैं आपसे पूछूं कि ज़रा बताओ सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी किस पे रखी जाए, ए पे मतलब डायमंड पे, गोल्ड पे या सिल्वर पे? तो आपका आंसर क्या होगा? सर डायमंड पे ज़्यादा रखो, एक भी हीरा गया तो मामला गड़बड़ा जाएगा, सही है ना। तो आप जब इसको बांटते हो तो इसका मतलब ये है कि आप अपने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट को भी क्या कर रहे हो, एक्यूरेट कर रहे हो। यानी भाई सीधी सी बात है, कोई भी व्यक्ति अगर सिल्वर में कोई चीज़ बनवाना चाहेगा तो उसका कॉस्ट कम पड़ेगा, अगर गोल्ड में बनवाना चाहेगा तो उसका कॉस्ट थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा, अगर डायमंड में बनवाना चाहेगा तो उसका कॉस्ट भी क्या पड़ेगा, ज़्यादा पड़ेगा। समझ में आया? फिर दूसरा पॉइंट कहता है कि information about the cost behaviour. भाई जिसकी जितनी लागत है उसी के आधार पे हम उसके साथ बिहेव करेंगे। अगर कोई डायमंड लेने वाला आएगा या डायमंड वाला आ, सामान हम बेचेंगे तो सीधी सी बात है हम उस पर प्रायोरिटी ज़्यादा रखेंगे। जैसे सपोज करिए कि चार कस्टमर आए, चार नहीं तीन कस्टमर आए, एक ने कहा कि सर मेरे को एक रिंग चाहिए सिल्वर वाली, दूसरे ने कहा सर मेरे को एक रिंग चाहिए डायमंड वाली, किसी ने कहा सर मेरे को एक रिंग चाहिए आपकी गोल्ड वाली। तो ज़रा सोच के बताइए किसके जाने पर आपको दुख होगा? मतलब कस्टमर तो तीनों हैं, तीनों चले गए दुख तो होगा, लेकिन सबसे ज़्यादा दुख किस पे होगा? कौन से कस्टमर पे जिसने सामान ना लिया हो? डायमंड वाले पे, क्योंकि प्राइस उस पर ज़्यादा मिल रहा था। प्राइस उस पर क्या हो रहा था, ज़्यादा मिल रहा था। मैं कह रहा हूँ कि अगर मैंने एक डायमंड बेचा, एक डायमंड बेचा तो मैंने चार सिल्वर का काम कर लिया और तीन या तीन या दो गोल्ड का काम कर लिया। ये भी तो आप समझो, यानी अगर चार सिल्वर बेचूंगा तो एक डायमंड आएगा, ये भी तो दिमाग में लगाओ ना। तो information of the cost behaviour, तो किसके आधार पे हमको किस तरीके से किस कॉस्ट के साथ कैसे बिहेव करना है वो यहाँ पे हमें पता चलेगा। साथ ही साथ आपका कहता है tracking the activity of the cost objective. भाई कॉस्ट ऑब्जेक्टिव, कॉस्ट ऑब्जेक्टिव क्या होता है? कॉस्ट ऑब्जेक्टिव होता है to find the cost, to find the total cost, total cost and per unit cost. आप देखो, आप एक जैसे मान लीजिए आप एक यूनिट खरीदना चाहते हैं तो आपको एक यूनिट का कॉस्ट पता चलेगा। आप एक बल्क में खरीदना चाहते हो तो वो बल्क का भी आपको कॉस्ट बता देंगे। आपको एक ट्रक सामान खरीदना, एक ट्रक का भी सामान बता देंगे। तो कहने का मतलब है कि जब हम इसको कैटेगराइज किए रहेंगे तभी तो हमको टोटल कॉस्ट और पर यूनिट कॉस्ट के बारे में पता चलेगा कि नहीं पता चलेगा। सर ऑब्वियसली पता चलेगा। उसके बाद कुछ और एडवांटेज हैं, जैसे कहता है tracking of the overhead cost, फिर कहता है बेटर डिसीजन मेकिंग, और फिर कुछ डिमेरिट्स देख लेते हैं। डिमेरिट्स में सबसे पहला कि सर इसको कंट्रोल करना बड़ा एक्सपेंसिव है। भाई सीधी सी बात है, डायमंड के लिए सिक्योरिटी रखनी पड़ेगी। गवर्नमेंट, मैं मुझे याद है कि जब मैं यहाँ से जाता हूँ अपने घर के लिए तो एक दो तीन शोरूम को मैं देखता हूँ, तो दो तीन शोरूम पे रात के बारह बजे भी जाओगे ना, रात के बारह भी बजे जाओगे तो वहाँ पे दो गार्ड बेचारे खड़े मिलेंगे आपको।
पूरी मार्केट में कोई नहीं दिखेगा आपको, लेकिन वो जो सोने वाली दुकान है ना, वहाँ पे दो गार्ड रात में ट्रैवल करते मिलेंगे आपको। एक्सपेंसिव है भाई, सिक्योरिटी कैमरा लगा होगा वहाँ पे, बड़े बड़े क्या कहते हैं सिक्योरिटी के इंतज़ाम किए गए होंगे, तो एक्सपेंसिव है कि नहीं है? ऑब्वियसली एक्सपेंसिव है। फिर क्या कहता है कि सिलेक्शन, भाई किसको हम किस कैटेगरी में बांटें, ये सबसे बड़ा सरदर्द है हमारे लिए। सबसे किस कैटेगरी में किसको बांटें, ये सबसे बड़ा सरदर्द सरदर्द है। दूसरा कि ये छोटे फर्म के लिए यूज़फुल नहीं है, ये बड़ी फर्म के लिए आपका क्या है, यूज़फुल है। और लास्ट कि इसमें जो डिफ़िकल्टी है, मेज़र करने की डिफ़िकल्टी है, वो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर दे कर देती है। अब कहोगे कि सर मेज़र करने की डिफ़िकल्टी कौन सी, क्यों नहीं, ये प्राइस वाला, क्वांटिटी वाला, यही तो आपकी डिफ़िकल्टी है। बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो ये है आपका ए बी सी एनालिसिस, जिसके बेस पे हम क्या करते हैं, बात करते हैं। आई होप आपको ये ए बी सी एनालिसिस समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं अपने डिटर्मिनेशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक, माफ़ करिएगा, determination of the stock level की हम बात करते हैं। तो फिलहाल अभी आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और अगर आपको कोई भी समस्या होती है, ये चीज़ें नहीं समझ में आती, जैसे क्या होता है ना कि आप यहाँ से पढ़े, यहाँ से पढ़ने के बाद अब आप अपनी किताबों से पढ़ोगे, तो किताबों का मान लीजिए कोई लाइन आपको नहीं समझ में आ रहा है, कोई पैराग्राफ नहीं समझ में आ रहा है, तो उसके लिए क्यों परेशान है? हमारी जो कम्युनिटी है, Accountingguru ऐप की जो कम्युनिटी है, या जो व्हाट्सएप चैनल है, या जो आपका Accountingguru का व्हाट्सएप ग्रुप है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Facebook पे, Instagram पे, आप कहीं पे भी मैसेज करोगे ना, आपको मिलेगा जवाब। यहाँ तक कि मैं आपको फ़ोन नंबर तक देकर बैठा हूँ यार, फ़ोन नंबर है, उस फ़ोन नंबर पे कॉल कर लो, सही है कि नहीं है? और इससे ज़्यादा मैं क्या कर सकता हूँ? आपको सिर्फ एक चीज़ करनी है, क्या? चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, ताकि आपको क्लास की रेगुलर अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए फिर अब हम बात करते हैं आपके determination of the stock level की हम बात करते हैं।